बड़ी खबर इटावा से जहां शुर्पाल यादफ का एक बड़ा बयान सामने आया है और कहा है कि सपा के साथ गटबंदन चाहते हैं शुर्पाल तो अकलेश को सिये मनाने की बात यहां पर कही गई है और कहा गया है कि 2022 में सरकार बनेगी तो शुर्पाल यादफ ने यह बयान दिया है और कायक मुक्तमंत्री बनने से शुर्पाल यादफ का इंकार सामने आया है और कायक बिनाशुर्थ अकलेश से मिलने को वो तैयार है तो अब तक जो खटास जो तकरार चाचा और वतीजे में रेखने को मिलती थी कह सकते हैं कि इस बयान के बाद कहीं ना कहीं उस तस्वीर को साफ करने की कोशिश अब श्रिपाल यादव के तरफ से दिख रही है और से के चलते गठबंदन चाहते हैं समाजवादी पार्टी से शुपाल यादव